हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। तो बच्चों आज जिस टॉपिक की हम बात करने वाले हैं वो है chikungunya. ठीक है, chikungunya बेटा ये जो एनटीए का नया सिलेबस अपडेट किया गया है उसके अंदर डेंगू और chikungunya दो नई डिजीज़ को ऐड किया गया है जो कि पहले एनसीईआरटी में नहीं थी, अभी भी एनसीईआरटी में दे नहीं रखी है, लेकिन फिर भी क्योंकि अगर एनटीए ने बेटा सिलेबस अपडेट किया है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ वाले चैप्टर के अंदर इसको अगर इंक्लूड किया है तो क्वेश्चन तो आने के चांस है, तो क्यों ना इसको पढ़ लिया जाए। तो बच्चों आज हम chikungunya को देखने वाले हैं। इसकी इसकी जो पूरी इन्फॉर्मेशन है बेटा इस वीडियो के अंदर हम दे देंगे, इसके बाहर से कभी आप पढ़ने की कोशिश मत करना क्योंकि जो क्वेश्चन आएगा बेटा इसी वीडियो से आने वाला है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, अच्छा <clears throat> तो सबसे पहले बेटा हम इस चीज़ पे ध्यान देते हैं कि जो chikungunya है ये आ, सबसे पहले तो ये समझते बेटा कौन सा वायरस, ये वायरल डिजीज़ है, बैक्टीरियल डिजीज़ है, क्या है। तो सबसे पहले तो ये समझो बेटा chikungunya is a viral disease और इसके वायरस का नाम ही इटसेल्फ chikungunya है। ठीक है, तो chikungunya is caused by chikungunya virus, है ना। जो chikungunya बेटा बीमारी है, chikungunya is a viral disease, सबसे पहले तो ये याद रखना है, वायरल डिजीज है बेटा ये। और किस वायरस के द्वारा बेटा, chikungunya वायरस के द्वारा, है ना। सी एच आई के बी भी कभी कभी है ना शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया जाता है बेटा, chikungunya वायरस। ठीक है, अच्छा इतना ध्यान देना है। उसके बाद में आपसे अगर ये पूछा जाए कि बेटा ट्रांसमिशन कैसे हुआ, ये तो काजल ऑर्गेनिज्म हो गया, काजल एजेंट हो गया ये। लेकिन अगर हम वेक्टर की बात करें, ये कौन सा वेक्टर है बेटा जो कि इसको ट्रांसमिट करने का काम कर रहा है, तो वेक्टर बेटा डेंगू वाले में जो हमने बताया था एक वेक्टर तो कॉमन रहेगा, ठीक है, दूसरा एक वेक्टर और है, लेकिन मैं दोनों को यहां पे लिख देता हूं बेटा। अगर हम वेक्टर की बात करें, ट्रांसमिटिंग एजेंट, मीटिंग एजेंट या फिर वेक्टर की बात करें बबुआ, तो कौन होगा, जरा इस पे ध्यान दें। Aedes aegypti and Aedes albopictus, albopictus, Aedes albopictus. ठीक है, Aedes aegypti and Aedes albopictus बेटा दो ऐसे हैं जिनकी वजह से ये ट्रांसमि-, जिनकी वजह से ये ट्रांसमिट किया जा रहा है chikungunya वायरस को ह्यूमन के अंदर, ठीक है। अच्छा, फिर से वही बात, हमने कहा बेटा आर्थ्रोपोडा कोई बीमारी क्रिएट नहीं करता, ये क्या करता है, एज अ वेक्टर एक्ट करता है, बीमारी को फैलाने का काम करता है। और हमेशा अगर मैं बीमारी को फैलाने की बात कर रहा हूं बेटा, तो आप मेल की तरफ देखोगे या फीमेल की तरफ? फीमेल की तरफ, समझ रहे हो। बीमारी फैलने का काम जो फीमेल मॉस्किटो है भैया वो केवल करेगी, ठीक। अच्छा, अगर हम आपसे सिम्टम की बात करें कि भैया chikungunya अगर हो गया पता कैसे चलेगा, तो symptoms of the disease, symptom में क्या-क्या हो सकता है? अचानक से तेज बुखार का आना, सडन हाई फीवर, है ना, सडन हाई फीवर आ सकता है, तेज बुखार, अचानक से तेज बुखार। इसके अलावा अचानक से तेज बुखार, इसके अलावा <clears throat> severe joint pain, severe joint pain, sudden high fever, severe joint pain. इसके अलावा, इसके अलावा बेटा आप कह सकते हो कि मसल पेन, मसल पेन हो सकता है, हेडेक हो सकता है, हेडेक हो सकता है, मसल पेन हो सकता है, रैशेस हो सकते हैं बेटा, स्किन के ऊपर लाल लाल चकत्ते पड़ जाते हैं chikungunya के अंदर, ठीक है। chikungunya वायरस के अंदर बेटा लाल लाल चकत्ते पड़ जाते हैं, है ना, तो रैशेस ऑन स्किन, ठीक है, स्किन के ऊपर रैशेस आ जाते हैं। अच्छा, इसके अलावा सिम्टम के अंदर ये बातें हो गई। अच्छा बेटा ये एक बात और समझ के रखना, ये जो मैं सीवियर joint pain की बात कर रहा हूँ बेटा, आर्थ्रोलजिया इसको बोलते हैं, है ना, दूसरे टर्म में, वो टर्म इतना जरूरी नहीं इसलिए मैं लिख नहीं रहा हूँ, लेकिन आप ये समझो कि joint pain बेटा है ना, ये कई बार आपको ये हो सकता है कि ये जो joint pain हो रहा है ये हफ्ता या हो सकता है कई कई बार महीनों तक चल सकता है, समझ रहे हो। तो chikungunya बेटा ऐसी, ऐसा फीवर है जिसके अंदर जिस भी इंसान को हुआ, आपको हो गया, हमें हो गया ना, इतनी बुरी कंडीशन कर देगा कि हम अपनी जो नॉर्मल वर्किंग एफिशिएंसी है उसको गंवा सकते हैं, ठीक है, यस। तो लंबा बेटा है ना, लंबा चल सकता है। दूसरी चीज, अगर कई बार ना chikungunya के अंदर ये पूछा जाता है कि भैया इंक्यूबेशन पीरियड कितने टाइम, कितने टाइम का होता है। इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब बेटा वो टाइम पीरियड जब किसी पैथोजन का आपके बॉडी के ऊपर अटैक हुआ हो और आपके बॉडी के अंदर अटैक होने के बाद में सिम्टम कब नजर आए। मतलब कि जब पहली बार ये जो chikungunya का वायरस है आपके बॉडी में गया, एंट्री लिया, और एंट्री करने के कितने टाइम पीरियड के बाद में आपके बॉडी में सिम्टम नजर आए, ये दोनों चीजें समझना जरा। तो इंक्यूबेशन पीरियड की अगर मैं बात करूं बेटा, तो लगभग लगभग तीन से छह दिन का हो सकता है, थ्री टू सिक्स डेज हो सकता है। ओके, ठीक है सर, ये बात हो गई। पता कैसे लगाएंगे डायग्नोसिस? अच्छा सुनो जरा, बड़ी जरूरी है डायग्नोसिस। डायग्नोसिस के लिए बेटा एक टेस्ट होता है पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। बेटा जब हम बायोटेक आपको पढ़ाएंगे बड़ी खूबसूरत तरीके से इस कॉन्सेप्ट को हम समझाने की कोशिश करेंगे, जिसका नाम है पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ठीक है, इसके अलावा सेरोलॉजिकल टेस्ट होता है बेटा, सेरोलॉजिकल टेस्ट chikungunya के लिए होता है। इसमें सेरोलॉजिकल टेस्ट में प्रेजेंस ऑफ एंटीबॉडी, अगर एंटीबॉडी प्रेजेंट है बेटा तो इसका मतलब उस वायरस का आपके बॉडी के ऊपर अटैक हुआ होगा, तभी उसको देख के एंटीबॉडी जनरेट करी गई होगी आपके इम्यून सिस्टम के द्वारा। अगर एंटीबॉडी मिल गई ब्लड के अंदर, सीरम के अंदर, तो इसका मतलब ये माना जाएगा भैया कि आप chikungunya से पीड़ित हैं। अच्छा, डायग्नोसिस हो गई, ट्रीटमेंट कैसे करोगे, सही कैसे? अच्छा बेटा एक चीज और समझो, डायग्नोसिस शायद हमसे जो बेटा जब डेंगू हमने पढ़ाया था तो वहां पे शायद डायग्नोसिस रह गई थी। तो डेंगू के अंदर अगर हम डायग्नोसिस की बात करें बेटा, फॉर डेंगू है ना, इधर ऊपर इधर ही मैं छोटे से मैं बता देता हूं, डेंगू की अगर मैं डायग्नोसिस आपसे बताऊं, डायग्नोसिस है ना, डेंगू की डायग्नोसिस अगर मैं बताऊं बेटा, तो इसके अंदर आरटीपीसीआर कर सकते हैं हम, जो कोरोना के टाइम ने आप टाइम पे बेटा आपने बहुत सुना होगा आरटीपीसीआर, आरटीपीसीआर। कभी बायोटेक के अंदर मैं इस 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 टेस्ट को डिटेल में डिस्क्राइब करूंगा कैसे होता है, क्या होता है इसके अंदर, ठीक है। तो आरटीपीसीआर, इसके अलावा बेटा, हाँ, इसके अलावा आप ये कह सकते हो कि एंटीबॉडी, एंटीबॉडी और एंटीजन है ना, ये इनको डिटेक्ट करना है ना, detection of antibody and antigen blood के अंदर बेटा डिटेक्शन करना किसका, एंटीबॉडी का और एंटीजन का डिटेक्शन किया जाता है डायग्नोसिस के अंदर। अच्छा, किसकी डायग्नोसिस के अंदर, डेंगू के अंदर। ओके, अब सुनो क्या हो गया, chikungunya <coughs> वायरल डिजीज है, chikungunya वायरस के द्वारा क्रिएट हो रही, ट्रांसमिटिंग एजेंट बेटा Aedes aegypti and Aedes albopictus है। सिम्टम के अंदर सडन हाई fever हो सकता है, सीवियर joint pain हो सकता है, हेडेक हो सकता है, मसल पेन हो सकता है, रैशेज ऑन स्किन, चकत्ते पड़ सकते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड तीन से छह दिन का बताया हमने। डायग्नोसिस में PCR, serological test, presence of antibody इसके अंदर टेस्ट किया गया। अच्छा, अगर हम आपसे कहें कि कैसे ट्रीट करोगे, अगर मान लो बीमारी हो ही गई तो ट्रीटमेंट कैसे करोगे, तो ट्रीटमेंट के लिए भैया याद करो, क्या कोई दवा बनी है सर इसके लिए? नहीं, हम कहेंगे बिल्कुल नहीं बनी बबुआ, इसके लिए कोई दवा ववा नहीं बनी है, समझ रहे हो। लेकिन, लेकिन जैसे अगर आपको chikungunya हो गया तो डॉक्टर क्या कोई दवाई नहीं देता? देता है भैया। जो सिम्टम आपके बॉडी के ऊपर नजर आ रहे होंगे, जैसे अगर आपको fever है, fever की दवा देगा, अगर आपको बेटा मसल पेन है उसकी दवा देगा, joint pain है उसकी दवा देगा। मतलब जो सिम्टमेटिक बेटा एज इट इज, अगर मैं कहूं कि कोई antiviral treatment बेटा है इसका, antiviral treatment क्या है? नॉट अवेलेबल, अवेलेबल नहीं है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि कैसे ट्रीट करते हैं बेटा, तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट किया जाता है। मतलब अगर बेटा हाई fever है तो fever को कम करने के लिए दवा दी जाएगी, अगर joint pain वगैरह है, मसल पेन वगैरह है तो इसको कम करने की दवा दी जाएगी, समझ रहे हो। अच्छा, इसके अलावा डॉक्टर ये कहता है कि कंप्लीट बेड रेस्ट है ना, बेड रेस्ट ढेर सारा करें आप, बेड रेस्ट ढेर सारा करें, थोड़ा और अच्छा लिख देते हैं, बेड रेस्ट, बेड रेस्ट ढेर सारा करें, हाइड्रेशन बना के रखें बेटा। डेंगू और chikungunya दोनों में ये चीज है ना, मैं आपसे कहना चाहता हूं, चाहे डेंगू आप पढ़ो चाहे chikungunya पढ़ो बेटा, बेड रेस्ट और दूसरी बात हाइड्रेशन है ना, proper intake of, uh, intake of water है ना, uh, ठीक है, प्रॉपर इंटेक मतलब हाइड्रेटेड रहना है। कैसे रहना? हाइड्रेटेड। पानी की क्वांटिटी बॉडी के अंदर कम नहीं होनी चाहिए। एक चीज ये हो गई बेटा, ये ट्रीटमेंट का तरीका हो गया, कोई दवा नहीं है लेकिन हम इस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम कहें कि, अ, प्रिवेंशन कैसे किया जाएगा, ट्रीटमेंट में कोई दवा तो अवेलेबल है नहीं, प्रिवेंशन की अगर बात करो सर प्रिवेंशन कैसे होगा आप बताओ जरा हमें। तो प्रिवेंशन के लिए बेटा एक चीज समझो, प्रिवेंशन अगर मैं कहूं आपसे, प्रिवेंशन में वही पुरानी बात जो हमने कभी डेंगू के अंदर कही थी बेटा, उसको मैं और अच्छे से कहना चाहूंगा कि जो वेक्टर के ब्रीडिंग प्लेसेस हैं, वेक्टर के जो ब्रीडिंग प्लेसेस हैं बेटा, या फिर है ना इनको खत्म किया जाए। पानी जो जल भराव की समस्या है बेटा, आसपास में अगर कहीं पे है ना पानी वगैरह भरा जा रहा हो तो उस पानी को है ना जो स्टैग्नेंट वाटर कहीं कहीं जाके रुक जाता है, डेंचेस में रुक गया, कहीं किसी गड्ढे में रुक गया, या फिर आसपास में जहाँ पे आप रह रहे हो बेटा नाला वाला खुला हुआ है, तो वहाँ पे उस पानी को जमा नहीं होने देना है किसी भी कीमत पे। अगर बेटा पानी जमा होगा हमारे आसपास में तो उससे दिक्कत क्या होगी, वहाँ पे मच्छर के लार्वा जो है, मच्छर, मच्छर बेटा वहीं पे है ना ब्रीडिंग करेगा और उसके लार्वा क्रिएट होंगे और वो फिर वो मच्छर में तब्दील होंगे, फिर आके आपको काटेगा, फिर हो जाएगा chikungunya, परेशान हो जाओगे। इसलिए परेशानी ना उठानी पड़े, इसके लिए बेटा क्या करना है कि मच्छरों के लार्वा को, उसके ब्रीडिंग प्लेसेस को खत्म करना है। ओके, अच्छा, और क्या कर सकते हैं, वही जो डेंगू के अंदर बेटा है ना, डेंगू तो फिलहाल वो दिन में मच्छर काटता है तो उतनी जरूरत नहीं है, लेकिन है ना इस chikungunya के अंदर बेटा आप ये समझो कि मच्छरदानी वायरमेस का इस्तेमाल करना, करना है बेटा सोते टाइम। रेपेलेंट है ना, जो मॉस्किटो रेपेलेंट वगैरह होते हैं उनको लगा सकते हो, जैसे ओडोमास वगैरह की बात करते हैं है ना, फुल स्लीव शर्ट वगैरह पहने जिससे मच्छर ना काटे, समझ रहे हो, ठंडी के मौसम में वही से भी पूरा पहन के रख रहे हो आप लोग, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन बेटा जब chikungunya फैलता है उस समय ठंडी जनरली नहीं होती है, तो आप जरा बच के रहें। ऐसे टाइम पे बेटा फैलता है जब थोड़ा सा ठंडी और गर्मी थोड़ा का कॉम्बिनेशन है ना बढ़िया सा हो, टेम्परेचर एकदम है ना मीठा मीठा टेम्परेचर हो, तो मच्छर बहुत तेजी के साथ पनपते हैं, आपको बीमार बहुत ज़्यादा करते हैं। इसलिए हम ये चाहते हैं बेटा आप स्वस्थ रहें, जिससे आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल सके। अच्छा, तो दोनों टॉपिक बेटा chikungunya और डेंगू दोनों इस तरीके से कंप्लीट होते हैं। और कंप्लीशन के बाद में हम आपसे एक चीज़ कहना चाहते हैं बेटा, दोनों टॉपिक अपने आप में कंप्लीट हो चुके हैं, आप इसको पढ़ें, इसके बाहर से पढ़ने की कोशिश ना करें, क्वेश्चन वगैरह हम प्रोवाइड करवा देंगे, वो आप कर लेना। बाकी वीडियोस को आप फॉलो करते रहें बेटा, जो पुराने वीडियोस है ना, जो, जो, जो प्लेलिस्ट आपके सामने बन चुकी है बेटा, उस प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट को फॉलो करें। नए वीडियोस रात में बेटा 9 बजे है ना, हर दिन रात में 9 बजे एग्जैक्ट टाइम पे वीडियोस अपलोड हो जाते हैं, तो आप लोग बेटा तुरंत वीडियो देखा करें, एक अलार्म क्लॉक लगा लें या बेल आइकन वगैरह बेटा क्लिक कर लें, जिससे आपको पता चल जाए जब वीडियो आए आपके पास तुरंत ही इंफॉर्मेशन पहुंच जाए, बढ़िया सर का वीडियो आ चुका, आप तुरंत देख लिया करो, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो बेटा ऐसे ही किसी मज़ेदार टॉपिक पे होगी, या फिर हम नई सीरीज़ भी लॉन्च करने की कोशिश करेंगे बेटा, जो ट्वेल्थ और इलेवेंथ वाली सीरीज़ है उसको हम लॉन्च करने की कोशिश करेंगे। एक रिवीजन सीरीज चलेगी जिसके थ्रू हम neet के आपके प्रिपरेशन को बूस्टअप कर पाएँ। Thank you very much.